अमरावती जिले के चांदूर रेलवे स्टेशन 25 किलोमीटर दूर एरड गांव का बेमला प्रकल्प अंतर्गत 10 साल पूर्व पुनर्वसन हुआ, लेकिन इस गांव में सुविधा का अभाव महसूस हो रहा है। ऐसे में पूरे गांव में जल पूर्ति के उद्देश्य बेमला पुनर्वसन प्रकल्प अंतर्गत येरड गाँव भाग दो में छियासठ लाख रुपए खर्च कर नई जलपूर्ति योजना निर्माण की जा रही है। उपरोक्त पेयजल योजना का कार्य अंतिम चरणों में है। योजना का कुछ दिनों बाद लोकार्पण समारोह होने वाला था, लेकिन बीच में ही स्थानीय विधायक वीरेंद्र जगताप द्वारा गांव में किसी को भी जानकारी दिए बिना भूमि पूजन करने का प्रयास नागरिकों ने विफल कर दिया है। सुबह साढ़े ग्यारह बजे विधायक वीरेंद्र जगताप के गांव में पहुंचने पर 100 से 150 नागरिकों ने जवाब पूछकर भूमि पूजन नहीं करने देने का निश्चय किया था। दूसरी सीमेंट नाली का काम शुरू करने के पूर्व इस नाली का भूमि पूजन समारोह भी विधायक वीरेंद्र जगताप के हाथों होने वाला था, लेकिन इस भूमि पूजन समारोह में सरपंच सीमा देशमुख, उप सरपंच धनराज मरसकोल्हे इन कुछ सदस्यों को भरोसे में नहीं लेने के कारण इस कार्यक्रम को भी नागरिकों ने विरोध किया। इतना ही नहीं, दोनों कार्यक्रमों के भूमि पूजन के बोर्ड क्रोधित महिलाओं ने उखाड़ फेंके। करीब तीन घंटे तक चल रहे इस विवाद में आखिर जनता के गुस्से के आगे विधायक को झुकना पड़ा और भूमि पूजन किए बगैर लौटना पड़ा। उपरोक्त कार्य बेमला प्रकल्प अंतर्गत हो रहे केवल श्रेय बटोरने के लिए विधायक ने ऐसा किया है, ऐसा आरोप नागरिकों ने लगाया है।
ऐसे ही मुंबई, महाराष्ट्र और देश की तमाम खबरों को देखने के लिए AapkaNews को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें।